हेलो दोस्तों, टीजीटी पीजीटी के लिए परीक्षा गुरु लाया है प्रीवियस ईयर के पीवाईक्यू की सीरीज़, जो आपके पेपर के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। इससे आप नए नए कॉन्सेप्ट, पेपर की ट्रिक, पेपर में कैसे अप्रोच रखनी है वो आप सीख सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ। हमारे जो ऑफलाइन बैच है वो 18 अक्टूबर से परीक्षा गुरु में स्टार्ट हो रहे हैं। तीनों ब्रांचेस के कॉन्टैक्ट नंबर आपको यहाँ दिए गए हैं। किसी भी फर्दर इंक्वायरी के लिए आप इस पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और आज हम टीजीटी पीजीटी के नए इस वीडियो लेक्चर में बात करेंगे। जो हमने लास्ट लेक्चर रिकॉर्ड करा था, जो आपका लास्ट लेक्चर था वो बेसिक ट्रिग्नोमेट्री था, उसी को आगे बढ़ाते हुए उसके कुछ और क्वेश्चंस को देखेंगे कि उसमें कौन सी अप्रोच से आप सॉल्व करेंगे। चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन आज का। देखिए पहला क्वेश्चन है जो कि आपका पीजीटी 2010 में आया हुआ है। क्या क्वेश्चन है? Sine theta plus sine five theta equal to sine theta. तो आपको थीटा की वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो जब भी आपको इसे दिया जाए साइन सी और साइन डी के फॉर्म में, तो sine C plus sine D का आपको फॉर्मूला पता होता है, क्या होता है? Two sine C plus D upon two into cos C minus D upon two into equal to में क्या दे रखा है? साइन थ्री थीटा। फार्मूला लगा दिया। यहाँ पे क्या बचा आपका? Two sine three theta into minus बचेगा, लेकिन कॉस में माइनस लिखते नहीं है तो क्या बचेगा? Two theta minus minus sine three theta, इसको इधर ले आए, इक्वल टू में क्या बचा? जीरो। यहां से साइन थ्री थीटा कॉमन करेंगे तो क्या बचेगा आपका? Two cos two theta minus one equal to zero. एक बार इसको जीरो लेंगे, एक बार इसको जीरो लेंगे, इसको जीरो लोगे तो जीरो मिलेगा, तो जीरो आपके ऑप्शन में है नहीं, तो आपको इसको जीरो रख के देखना पड़ेगा। इसको हम जीरो रख के देखेंगे तो हमारा क्या बनेगा? Cos two theta equal to one upon two. One upon two आपका किसमें होता है? कॉस साठ में होता है, ठीक है। तो टू थीटा की वैल्यू आ गई साठ डिग्री, तो थीटा की वैल्यू कितनी आ गई? तीस डिग्री। क्या ऑप्शन है? ऑप्शन सी। ऑप्शन सी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका पीजीटी 2010 में आया हुआ था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये भी क्वेश्चन आपका पीजीटी 2010 में आया हुआ है। देखिए इसमें भी वही अप्रोच लगेगी, लेकिन यहाँ पे क्या हो गया कि दोनों साइन ना देखे, एक कॉस दे रखा है, तो एक कॉस दे रखा है तो या तो हम इसको साइन में चेंज करें या इसको कॉस में, क्योंकि फॉर्मूला आपका sine C sine D cos C cos D, या तो दोनों साइन हो या दोनों कॉस हो, फार्मूला तभी अप्लाई होगा। तो हम इसको चेंज करते हैं। पहला वाला दे रखा है साइन 50 डिग्री और इस कॉस को हम लिख सकते हैं 90 माइनस टेन अपॉन नीचे हो गया कॉस 30 इंटू साइन बीस। ये आपका फार्मूला बन गया। ऊपर क्या बन गया, साइन पचास माइनस नीचे क्या, ये क्या बन गया, साइन दस। क्यों, कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, और थीटा की जगह 10, तो कितना आ गया 10। नीचे आपका क्या रहेगा, कॉस 30 इंटू साइन बीस। फार्मूला लगा दीजिए, तो formula sine C minus sine D का two cos C plus D upon two, C plus D upon two into sine C minus D upon two upon क्या दे रखा है, कॉस तीस कॉस तीस साइन बीस। अब देखिए ये सॉल्व करोगे, ये 50 प्लस 10 60 बटे दो तीस, तो 30 से ये कैंसिल, ये 20 बन जाएगा, इससे ये कैंसिल, तो आंसर कितना आ जाएगा 2। तो ऑप्शन ए इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें क्या था, बस यही था कि दोनों साइन या दोनों कॉस ना देखे, एक साइन एक कॉस दे रखा था, तो आपको पहले एक चेंज करना पड़ेगा, या तो साइन को कॉस में बदलिए या कॉस को साइन में बदलिए, तभी आपका फॉर्मूला लगेगा। किसी को भी किसी में चेंज करेंगे आंसर आपका सेम आएगा। ठीक है, तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है, इसमें भी वही कॉट चालीस बटे टेन पचास माइनस एक बटे दो कॉस पैंतीस साइन पचपन, इसकी वैल्यू आपको निकालनी है। अब देखिए इसमें भी वही अप्रोच कि किसी एक को आप चेंज करिए, किसी भी एक को, एक यहाँ चेंज करिए एक यहाँ चेंज करिए, कट जाएंगे। तो कॉट चालीस को मैं लिख सकता हूँ कॉट नब्बे माइनस पचास और नीचे आपका रहेगा टेन पचास माइनस एक बटे दो, इधर आपका क्या रहेगा कॉस, इसको मैं लिख सकता हूँ ninety minus fifty five, thirty five हो गया ना, 90 माइनस फिफ्टी फाइव इसको 35, तो यही चीज लिखी है, बस लिखने का तरीका बदल गया है, साइन पचपन। अब देखिए कॉट 90 माइनस थीटा टेन थीटा, ये कितना बनेगा टेन पचास, ऊपर आपका टेन पचास नीचे आपका टेन पचास माइनस एक बटे दो, ये बन गया आपका कॉस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, तो साइन पचपन बटे साइन पचपन, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, कितना बचा one minus one upon two, तो आंसर कितना आ गया वन अपॉन टू। तो one upon two option D, D इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। और ये क्वेश्चन भी आपका पीजीटी में आया हुआ था 2001 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या दे रखा है, साइन बारह कॉस अठहत्तर कॉस बारह साइन अठहत्तर। आप जानते हैं कि ये फॉर्मूला किसका है, ये फॉर्मूला दे रखा है साइन ए प्लस बी का। क्या फॉर्मूला होता है, sine A cos B plus cos A sine B. आप ए की जगह पे कितना दे रखा है, ए की जगह पे दे रखा है बारह और बी की जगह पे सेवेंटी एट, यही तो दे रखा है। तो ये फॉर्मूला बन गया। ये इन दोनों को ऐड करोगे साइन नाइन्टी और साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, B. Next question, next question देखिए, ये x equal to cos ten cos बीस कॉस चालीस, तो x की वैल्यू दस बीस चालीस, एक क्वेश्चन आएगा बीस तीस चालीस साठ इस टाइप से। तो इस क्वेश्चन के लिए हम कैसे करते हैं, देखिए इस क्वेश्चन के लिए क्या अप्रोच रहेगी, बहुत ही सिंपल है। x इक्वल टू, अगर मैं दोनों तरफ साइन टेन से मल्टीप्लाई कर लूं तो आपका क्या बन जाएगा, sine ten cos ten cos बीस कॉस चालीस, ये बन गया। हमने दोनों तरफ किससे मल्टीप्लाई कर ली, साइन से। अब हम जानते हैं कि फॉर्मूला बना, अगर मैं इसमें टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड कर दूं तो ये जो है ये फॉर्मूला बन गया किसका, साइन टू थीटा का। थीटा कितना हो गया नब्बे डिग्री, थीटा कितना है दस, तो ये फॉर्मूला बन गया साइन बीस का, और ये आ गया कॉस बीस और कॉस चालीस। फिर से आप क्या करेंगे, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड, ये फिर से आपका बन गया कितना, इधर हो गया वन अपॉन फोर, और ये फिर से आपका फॉर्मूला बन गया साइन फोर्टी और ये हो गया कॉस फोर्टी। आप फिर से दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड करिए, दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड, ये फार्मूला किसका बन गया, फिर से साइन किसका, टू थीटा का, तो साइन टू थीटा तो कितना हो जाएगा टू इंटू फोर्टी एट्टी का, तो नीचे हो गया आपका वन अपॉन एट और ये हो गया आपका साइन एट्टी। और इधर क्या चल रहा था, इधर आपका चल रहा था एक्स साइन टेन, लेकिन आपको एक्स साइन टेन की वैल्यू नहीं, आपको एक्स की वैल्यू बतानी थी, तो एक्स की वैल्यू बताने के लिए ये कितना आ जाएगा साइन टेन। इस x की वैल्यू बताने के लिए इस साइन टेन को, इस साइन टेन को आप अपॉन में ले जाएंगे, यहां से सॉल्व करेंगे तो यह आ जाएगा वन अपॉन एट। साइन अस्सी को लिख सकते हैं आप sine ninety minus ten upon sine ten, तो ये कितना हो जाएगा sine ninety minus theta cos theta, cos theta बटे साइन थीटा कितना हो जाएगा, कॉस बटे साइन क्या होता है कॉट, तो कॉट एक बटे आठ कॉट टेन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल सेम अप्रोच के साथ आप सॉल्व करेंगे। X इक्वल टू, इसमें आप किससे मल्टीप्लाई करेंगे, साइन बीस से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये हो जाएगा एक बटे दो से मल्टीप्लाई, दो से डिवाइड। जो अप्रोच लास्ट क्वेश्चन में रखी थी बिल्कुल सेम अप्रोच के साथ जाएंगे। कॉस बीस साइन बीस से मल्टीप्लाई करी थी हमने, और कॉस चालीस कॉस अस्सी कॉस साठ। कॉस साठ को हमने इसलिए दूर रखा क्योंकि हमें इसकी वैल्यू पता होती है वन बाई टू। तो देखिए इसमें क्या बना, एक बटे दो, ये फार्मूला बन गया साइन चालीस, तो ये बन गया साइन चालीस कॉस चालीस कॉस अस्सी और कॉस साठ। ठीक है, फिर से दो से मल्टीप्लाई दो से डिवाइड, फिर से ये वाला जो फार्मूला है ये किसका बन गया, फिर से साइन टू थीटा का बन गया, तो ये तो वन अपॉन फोर रहा, ये आपका बन गया sine eighty degree cos eighty degree cos sixty degree. फिर से आप टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करिए, ये फार्मूला आपका किसका बन गया, कॉस एक सौ साठ, एक बटे आठ, ये बन गया आपका साइन टू थीटा, तो साइन वन सिक्सटी और कॉस साठ की वैल्यू हमें पता है वन अपॉन टू, तो ये आपका आंसर आ गया वन अपॉन सिक्सटीन साइन एक सौ अस्सी को लिख सकते हैं एक सौ अस्सी माइनस बीस। भाई इस साइन 160 को मैंने लिख लिया 180 माइनस बीस, क्योंकि ये x इक्वल टू साइन बीस, मुझे तो x की वैल्यू चाहिए, तो साइन बीस को मैं कहां ले जाऊंगा, इस साइन वाले बीस को मैं इधर ले जाऊंगा डिवाइड में, और sine 180 minus theta sine theta होता तो साइन बीस से साइन बीस कैंसिल हो जाएगा, आंसर कितना आ जाएगा वन बाई सिक्सटीन। आप या तो इस अप्रोच से जा सकते हैं या आपको आप टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करिए यहीं पे, तो two cos A cos B का फार्मूला लगाइए जो आपने टेंथ में पढ़ा होगा, ठीक है, आप वहां से भी इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये अप्रोच से क्या होता है, इससे फार्मूला जो है आपका बहुत इजी बन जाता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या आ गया, ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, one minus tan square theta upon one plus tan square theta, इसकी वैल्यू बतानी है। तो ये डायरेक्ट फार्मूला है कॉस टू थीटा का, कॉस टू थीटा का one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो ये सीधे सीधे फार्मूला दे रखा है आपको, तो ये बन जाएगा कॉस टू इंटू फिफ्टीन यानी कि कॉस थर्टी, और कॉस थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, रूट थ्री बाई टू। तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सी।
ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2009 में आया था। अगर By चांस आप ये फार्मूला भूल जाते हैं तो इसको साइन और कॉस में चेंज करिए। इस sine square tan square theta को लिखिए sine square theta upon cos square theta, LCM लीजिए तो भी आपका फार्मूला यही बनेगा। लेकिन अगर आपको डायरेक्ट फार्मूला याद है तो आपका समय बचेगा, ठीक है। समय बहुत इंपॉर्टेंट है इस पेपर के लिए खासकर, ठीक है। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, f theta equal to log base e sine theta, g theta equal to log base e cos theta, e की पावर टू जी थीटा, ई की पावर टू एफ थीटा। ये क्वेश्चन किसमें आया है? टीजीटी 2009 में। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए क्या दे रखा है, ई की पावर टू जी थीटा की वैल्यू, जी थीटा की वैल्यू कितनी है? Log base e cos theta minus e की power two log base e sine theta. आपने लॉग सभी लोग जानते होंगे, लॉग जो आगे होता है वो पावर में पहुंच जाता है, तो ई की power log cos square theta minus e की power log sine square theta. E से लॉग कैंसिल हो जाता है, ठीक है, लेकिन ये कैंसिल तभी होगा जब बेस आपका सेम हो। इधर भी बेस ई है, इधर भी बेस ई है, तभी ये कैंसिल होगा, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, ये लॉग ये कैंसिल हो गया, तो बचा कॉस स्क्वायर थीटा। सेम इधर से ये कैंसिल हो गया, क्या बचा? साइन स्क्वायर थीटा। ये फॉर्मूला किसका होता है? कॉस टू थीटा का। तो कॉस टू थीटा इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका टीजीटी 2009 में आया हुआ था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Three sine theta plus five cos theta की वैल्यू फाइव, तो हमें इसके स्क्वायर की वैल्यू। अब देखिए ये दे रखा है three sine theta plus five cos theta equal to five. मैं थीटा की एक ऐसी वैल्यू ले लूं जो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करती है, तो कौन सी वैल्यू है? अगर हम theta equal to zero degree ले लें तो थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री इस इक्वेशन को satisfy, sine zero zero cos zero की value one, one into five five, तो थीटा इक्वल टू जीरो इस इक्वेशन को सेटिस्फाई कर रहा है, तो वही वैल्यू हम वहां लगा देंगे, तो क्या आ जाएगा? Three cos zero minus five cos zero, five, five sine zero का होल स्क्वायर, तो ये आ जाएगा थ्री माइनस जीरो का होल स्क्वायर, इसकी वैल्यू कितनी आ गई? नाइन। तो इसका ऑप्शन ए। तो इसको हम प्रॉपर मेथड से ना जाके, ठीक है, आप स्क्वायर करिए, निकालिए, आपका आंसर तब भी आएगा, ठीक है। लेकिन हम जो है पेपर की अप्रोच से थीटा इक्वल टू जीरो डिग्री एक ऐसी वैल्यू जो गिवन इक्वेशन को सेटिस्फाई कर दे, हम उसी से आंसर निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन क्या आ जाएगा? ए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, साइन 105 डिग्री, ठीक है, तो 105 है तो हमें इसको ऐसी वैल्यू में तोड़ना है जिसमें हमें आंसर पता हो, तो हम इसको तोड़ सकते हैं साइन 60 साइन 45, 105 हो गया ऐड होके, फार्मूला लगा दीजिए साइन ए प्लस बी, तो sine A cos B plus cos A sine B. Sine 60 की value root three upon two into cos पैंतालीस one upon root two plus cos साठ एक बटे दो साइन पैंतालीस एक बटे रूट टू। एलसीएम लेंगे तो कितना आ जाएगा root three plus one upon two root two. तो साइन 105 की वैल्यू कितनी हो गई root three plus one upon two root two, तो सी ऑप्शन इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बी टेन थीटा की वैल्यू ए दे रखी है, तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था एक ऐसा ही क्वेश्चन था, वहां पे ए की, ए की जगह पे 4 था, बी की जगह पे 5 था, ठीक है। तो सेम तरीके से क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं, भले ही वैल्यू सेम ना हो, ठीक है, बट क्वेश्चन की अप्रोच, क्वेश्चन का तरीका सेम हो सकता है पेपर में। एनसीईआरटी के क्वेश्चंस भी बहुत रिपीट होते हैं। तो देखते हैं इसको, जो हमने लास्ट क्वेश्चन में अप्रोच करी थी कि वहां से क्या करिए, कॉस थीटा को कॉमन लीजिए, तो कॉस थीटा जैसे ही कॉमन आएगा तो बचेगा A tan theta minus B upon नीचे कॉस थीटा और ये बचेगा A tan theta my plus B. Cos theta से कॉस थीटा कैंसिल हो गया, ए टेन थीटा की वैल्यू, टेन थीटा की वैल्यू कितनी है, टेन थीटा इक्वल टू हो जाएगा ए अपॉन बी। यहां से टेन थीटा की वैल्यू है ए अपॉन बी, तो ये हो गई A upon B minus B upon A into A upon B plus B. LCM ले लीजिए तो ऊपर बचेगा A square minus B square upon B, नीचे बचेगा A square plus B square upon B, B से बी कैंसिल हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका सी है वो राइट हो जाएगा। तो ये कुछ क्वेश्चन थे बेसिक ट्रिग्नोमेट्री के, जिसमें आपको जो नाइन्थ टेंथ की ट्रिग्नोमेट्री थी केवल वही यूज हुई है। अगले लेक्चर में हम थोड़ा एडवांस पढ़ेंगे कि जो आपकी एडवांस ट्रिग्नोमेट्री है जिसमें आपका properties of triangle, height and distance और आपका inverse function, inverse trigonometric function और जो भी आपके टॉपिक रहेंगे ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड, उससे आए हुए जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है उसमें आपकी कौन सी एग्जाम अप्रोच होनी चाहिए, कौन सी आपकी डिस्क्रिप्टिव अप्रोच होनी चाहिए, क्योंकि हमें अभी दोनों ही सीखनी है। क्योंकि आने वाले टाइम में जीआईसी का पेपर आने वाला है, जीआईसी के पेपर में आपका जो मेंस एग्जाम होता है वो डिस्क्रिप्टिव होता है, तो डिस्क्रिप्टिव एग्जाम के लिए आपको प्रॉपर मेथड भी आना चाहिए, ठीक है। तो हम दोनों चीज़ों को सीखेंगे कि एग्जाम अप्रोच क्या है और डिस्क्रिप्टिव अप्रोच क्या है। आपको जो भी अच्छा लगे, आपका जिससे भी टाइम बचे, ठीक है, आप वो अप्रोच की सीरीज आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर हमारी ये सीरीज़, हमारे ये कॉन्सेप्ट, हमारी ये ट्रिक, हमारे ये सॉल्यूशंस आपको पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you friend.